जामुल थाना क्षेत्र के शंकर नगर छावनी स्थित एक लकड़ी फैक्ट्री संतोष फर्नीचर में देर रात भीषण आग लग गई। आग लगते ही मोहल्ले में अफरा तफरी का माहौल बन गया था। मोहल्ले वासियों ने आगजनी की सूचना कंपनी मालिक सहित फायर ब्रिगेड सहित दमकल विभाग को दी। फैक्ट्री मालिक के मुताबिक हादसे में 40 से 50 लाख रुपए का फर्नीचर जलकर खाक हो गया है। मौके पर पहुँची चार से पाँच फायर ब्रिगेड वाहन के कर्मचारियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। आग लगने का कारण फिलहाल पता नहीं चल पाया है।
bhilai नगर के जामुल थाना क्षेत्र अंतर्गत शंकर नगर छावनी स्थित एक लकड़ी की फैक्ट्री में देर रात भीषण आग लग गई। आग लगने का कारण फिलहाल पता नहीं चल सका है। फैक्ट्री मालिक के मुताबिक हादसे में 40 से 50 लाख रुपए का फर्नीचर जलकर खाक हो गया है। वहीं चार से पाँच फायर ब्रिगेड आग बुझाने यहाँ पर जुटी रही। फैक्ट्री के अंदर आग बुझाने का काम देर तक चलता रहा। आग लगने की सूचना मिलते ही जामुल थाना सहित आसपास की फोर्स भी मौके पर पहुँच गई। ऐसा बताया जा रहा है कि आग लगते ही मोहल्ले में अफरा तफरी मच गई थी। लोगों ने फायर ब्रिगेड और फैक्ट्री मालिक संतोष शर्मा को सूचना दी। सुबह तक दमकल गाड़ियों ने बमुश्किल आग पर काबू पाया। मौके पर रात से ही लोग आग बुझाने में लगे रहे क्योंकि डर था कि आग फैलकर बस्ती तक ना पहुँच जाए।
डायल 112 के माध्यम से सूचना आया कि शंकर नगर छावनी में एक फर्नीचर कंपनी संतोष शर्मा की है, जिसमें आग लग गया है, जिस जिस जिसके तस्दीक हेतु गया जाया गया तो देखा कि फैक्ट्री में आग लगी हुई थी, जिससे दमकल दमकल की गाड़ियों को बुलाकर बुझाया गया। आग बुझाने में चार से पाँच घंटा लग गया, क्योंकि लकड़ियाँ पूरी सूखी लकड़ियाँ थी, इस कारण अत्यधिक आग, आग लगा हुआ था। कंपनी के मालिक के द्वारा 30 से 40 लाख रुपया का नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है। इसके संबंध में अभी स्पष्ट जानकारी नहीं दी गई है, जानकारी स्पष्ट नहीं है।
ग्रैंड ACN news के लिए संतोष शर्मा की report.